नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग खनिज संसाधन के बाद कृषि से संबंधित जो भी फसलें हैं उनका उत्पादन से रिलेटेड जो भी बातें हैं वो पढ़ने वाले हैं। दो लेक्चर के माध्यम से आपने देखा कि कहां पर भारत में और विश्व में खनिज संचित भंडार और खनिज उत्पादन की क्या स्थिति है। ठीक है, तो मुझे लगता है कि अब वहां से जो भी प्रश्न आएगा आप आराम से कर ले जाएंगे और जो भी रैंकिंग दी है आप उसको 2-3 बार पढ़िएगा, अपने आप याद हो जाएगी। ठीक है, अगर याद ना हो रही हो तो आप क्या करें कि एक पेज पर लिख करके और दीवार पर चिपका दीजिए जहां पर आप बार बार देखते हो, तो दिन में जब 2-4 बार उस पर नजर पड़ेगी तो अपने आप वो आपको याद हो जाएगा। ठीक है, सेम उसी तरीके से हम लोग क्या करेंगे, अब देखेंगे कि कृषिगत उत्पादन जो कृषि से संबंधित फसलें हैं, चाहे वो अनाज की हो, चाहे वो दलहन हो, चाहे वो तिलहन हो, कपास हो, गन्ना हो, फल हो, सब्जियां हो या वो रेशम उत्पादन हो। ठीक है, यानी कि ये बहुत सारी चीजें हैं हमें पढ़ना है जो कि कृषि और बागवानी के अंतर्गत आती हैं। ठीक है, मत्स्य पालन भी हम लोग पढ़ लेंगे। आप लोगों के बहुत सारे कमेंट आए थे कि सर बागवानी से संबंधित, कृषि से संबंधित जो भी चीजें हैं उनका भी जो रैंकिंग है या उत्पादन है या फसल क्षेत्र है उसको करा दीजिए। ठीक है, तो हमने ये सारा मैटर कलेक्ट कर लिया है। 2 या 3 वीडियो के माध्यम से आपको सारी चीजें A to Z मिल जाएंगी। आज हम पढ़ने वाले हैं यहाँ पर कृषिगत उत्पादन में हम पढ़ेंगे कि जो हमारी प्रमुख खाद्यान्न फसलें हैं, अनाज और तिलहन और दलहन, ठीक है, इनको हम देखेंगे कि इनका उत्पादन कैसे हो रहा है और उनका फसल क्षेत्र क्या है। ठीक है, दोनों बातों को पहले आपको हम समझाएंगे और इसके बाद आपको हम आगे पढ़ाएंगे। ठीक है, तो वीडियो को आपको अंत तक देखना है ताकि सारी बातें आपको समझ में आ जाएं। ठीक है, और यहाँ से आप देखेंगे कि हर परीक्षा में, चाहे वो पीसीएस की परीक्षा हो, समीक्षा अधिकारी हो, खंड शिक्षा अधिकारी हो या कोई अन्य परीक्षा हो, 2-3 प्रश्न यहाँ से आराम से पूछ लिए जाते हैं। या तो किसी राज्य की रैंकिंग पूछ ली जाती है या भारत में उत्पादन पूछ लिया जाता है। ठीक है, तो ये सब आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। ठीक है दोस्त, हमारे कुछ मित्र हैं जो हमको लगातार कमेंट करते हैं, मैं नाम लेना चाहूंगा। एक हमारे व्यूअर्स हैं आलोक सिंह जी, और बहुत ही अच्छे व्यूअर्स हैं। आज इन्होंने मुझे पर्सनली फ़ोन करके एक बात के लिए ऑफर किया, मुझे बड़ा अच्छा लगा कि दुनिया में ऐसे भी लोग हैं, ठीक है, जो दूसरे की चीज़ों को समझते हैं और उनमें सहभागी बनने का प्रयास करते हैं। उन्होंने मुझे फ़ोन करके ये कहा कि सर जो कैमरे की समस्या है, यानी कि जो वीडियो की क्लैरिटी नहीं आती है या वॉइस की प्रॉब्लम है, तो सर उसके लिए कुछ करिए और हम लोगों का एक ग्रुप है तो हम आपकी कुछ हेल्प करना चाहते हैं। तो मैंने उनसे पूछा कि किस प्रकार की हेल्प करना चाहते हैं, तो बोले सर हम आप लोगों की जो है कुछ आर्थिक मदद कर सकते हैं ताकि आप जो है उन चीज़ों को परचेज कर पाएँ और जो आपकी क्लैरिटी है वो अच्छी आ जाए। ठीक है, तो मुझे बहुत अच्छा लगा, उन्होंने मतलब मुझे ऑफर किया। हालांकि मैंने उनको धन्यवाद बोला और हमने कहा फिलहाल जो चल रहा है उसको चलने दीजिए, मैं खुद से जब सक्षम हो जाऊंगा तो अपने आप में करूंगा, फिलहाल आप पढ़िए। और मुझे बड़ा अच्छा लगा।
ये बेसिक में टीचर हैं, बेसिकली हनुमानगंज इलाहाबाद के रहने वाले हैं। इसके अलावा एक हमारे जितेंद्र कुमार जी हैं, ये उत्तर प्रदेश पुलिस में ट्रेनिंग कर रहे हैं इस समय और इनको टाइम नहीं मिलता, लेकिन फिर भी टाइम निकाल करके ये समीक्षा अधिकारी 2016 की परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं और कोशिश है कि ये परीक्षा क्वालिफाई करने का पूरा प्रयास करेंगे। ये योगेश कुमार जी हैं, सूरज प्रजापति जी हैं, बोलते सर मेरा नाम आप नहीं लेते हैं। अवनीश कुमार जी हैं, ये भी टीचर हैं। श्वेता तिवारी जी हैं, पंकज यादव जी हैं, राहुल यादव जी हैं। ये लोग हमारे नियमित व्यूअर्स हैं और लगातार वीडियो पूरा नियमित देखते हैं, ऑनलाइन देखते हैं, लाइक भी करते हैं, कमेंट भी शेयर करते हैं और लोगों को सब्सक्राइब भी करवाते हैं। मैं सभी का तहे दिल से धन्यवाद बोलता हूं और चाहते हैं कि सब लोग इस DP EDU care family को मिल करके नई ऊंचाइयों तक ले जाएं, जिसमें आपका और हमारा एक बराबर का सहयोग हो। चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो शुरुआत करते हैं। देखिए यहाँ पर हम दो चीजों को पढ़ेंगे, राज्यों की रैंकिंग पढ़ेंगे। भारत में कृषिगत उत्पादन देख रहे हैं, पहले तो पढ़ेंगे फसल उत्पादन और फसल क्षेत्र, ठीक है। पहले इसका अंतर आप जान लीजिए कि फसल उत्पादन से मतलब क्या है और फसल क्षेत्र से मतलब क्या है। देखिए फसल उत्पादन का मतलब ये है कि किस राज्य में उस संबंधित फसल का उत्पादन ज्यादा हो रहा है, यानी कि प्रोडक्शन ज्यादा हो रहा है, ठीक। जैसे कि चावल का प्रोडक्शन है सबसे ज्यादा कहाँ होता है? पश्चिम बंगाल में, यानी कि जो सबसे ज्यादा चावल का उत्पादन किया जाता है वो पश्चिम बंगाल में होता है। लेकिन बात अगर ये की जाए कि सबसे ज्यादा चावल बोया कहाँ पर जाता है या सबसे अधिक क्षेत्रफल पर किस राज्य में बोया जाता है, तो आप कहेंगे कि उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा चावल बोया जाता है। यानी कि जो क्षेत्रफल एरिया की बात करें हम, तो एरिया के हिसाब से देखेंगे तो सबसे ज्यादा भूमि पर चावल उत्तर प्रदेश में बोया जाता है। लेकिन यहाँ के चावल की उत्पादकता उतनी अच्छी नहीं है, यानी कि क्षेत्रफल ज्यादा होने के बावजूद भी उत्पादन उतना नहीं हो पाता है जितना होना चाहिए। जबकि बंगाल में क्या है, उत्पादन ज्यादा होता है, यानी कि उत्तर प्रदेश से देखा जाए तो कम क्षेत्रफल पर बोया गया है लेकिन प्रोडक्टिविटी ज्यादा है, उत्पादकता ज्यादा है, यानी और चावल का प्रोडक्शन ज्यादा हो रहा है, ठीक है। तो इन दोनों लिहाज से हम देखेंगे कि उस फसल का उत्पादन कहां पर ज्यादा हो रहा है और किस राज्य में वो फसल सर्वाधिक क्षेत्रफल पर बोई गई है, ठीक है। तो एक बार मेरे साथ इसको रिवाइज कर लीजिए, थोड़ा सा घना लिखा हुआ है, कहीं आपको कंफ्यूजन ना हो जाए नोट्स बनाने में, तो इसको हम एक बार पढ़ के आपको बता देते हैं, मेरे साथ रिवीजन कर लीजिए, निश्चित रूप से आपको 50% से ज्यादा आपको यहीं पर याद हो जाएगा। चलिए, और साथ ही जो भी इंपॉर्टेंट प्रश्न होंगे, कहाँ से क्या बनता है प्रश्न, ठीक है, किस परीक्षा में पूछा गया है, ये भी आपको हम बीच बीच में बताते रहेंगे। तो बात कर लेते हैं हम चावल की सबसे पहले। तो जो चावल का उत्पादन सबसे ज्यादा कहाँ पर होता है? पश्चिम बंगाल में होता है। दूसरे नंबर पर पंजाब है और तीसरे नंबर पर उत्तर प्रदेश है, ठीक है। जहां पर यूपी है वहां पर आपको विशेष ध्यान देना है, ठीक है। उत्तर प्रदेश पर जहां भी रैंकिंग उत्तर प्रदेश की है, पहली हो चाहे दूसरी हो चाहे तीसरी हो, वहां पर आपको स्पेशली ध्यान देना है और उसको आपको हिंट बनाना है कि ये परीक्षा में पूछा जा सकता है, ठीक है। गेहूं की बात करें तो उत्तर प्रदेश प्रथम स्थान रखता है, द्वितीय स्थान है पंजाब का, तृतीय स्थान है मध्य प्रदेश का। मक्का में कर्नाटक प्रथम है, इंपॉर्टेंट काफी मक्का पूछा जाता है अक्सर, ठीक है, कर्नाटक प्रथम स्थान रखता है। इसके बाद महाराष्ट्र और तीसरे नंबर पर है ये मध्य प्रदेश आपका, ठीक है। बाजरा में राजस्थान, यूपी और गुजरात है। मोटे अनाज की बात की जाए जैसे जो ज्वार वगैरह होता है, ठीक है, या और भी जो मोटे अनाज होते हैं, जो मक्का बाजरा वगैरह, ये सब भी मोटे अनाज ही में काउंट किया जाता है। तो इसमें राजस्थान प्रथम है, कर्नाटक द्वितीय है और तीसरा है महाराष्ट्र का, ठीक है। चने की अगर बात की जाए तो मध्य प्रदेश में चना सबसे ज्यादा उत्पादन होता है, दूसरे नंबर पर है महाराष्ट्र और तीसरा है राजस्थान, ठीक है। कुल दालों की बात की जाए, देखिए चने की बात की जाए तो एमपी है, और कुल दालें हैं कि उड़द, मूंग और अरहर और चने सब मिला करके बात की जाए, मसूर वगैरह, तो कुल दालों में कौन सा अग्रणी है? मध्य प्रदेश प्रथम स्थान रखता है, राजस्थान दूसरा है और महाराष्ट्र तीसरा है। कुल खाद्यान्न की बात की जाए, कुल खाद्यान्न से मतलब क्या है? इसमें गेहूं, चावल, यानी कि सारे अनाज मिला करके, जो भी खाद्य अनाज हैं सारे अनाज मिला करके बात की जाए तो कुल खाद्यान्न में उत्तर प्रदेश पहला स्थान रखता है, याद रखना यहाँ पर कुल खाद्यान्न में प्रथम स्थान है। मध्य प्रदेश दूसरा है, पंजाब तीसरा है, ठीक है। मूंगफली के उत्पादन में गुजरात पहला स्थान रखता है, दूसरा है राजस्थान और तीसरा है आंध्र प्रदेश। सोयाबीन के उत्पादन में एमपी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, अक्सर पूछा जाता है कि सोयाबीन का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? मध्य प्रदेश में होता है, और इसके बाद महाराष्ट्र, तीसरा है राजस्थान। सरसों भी इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा, ठीक, तिलहन है एक प्रकार का, और ये राजस्थान में सबसे ज्यादा पैदा होता है, दूसरा है हरियाणा और तीसरा है मध्य प्रदेश। सूरजमुखी का उत्पादन कर्नाटक में होता है, बिहार और उड़ीसा में। कुल तिलहन के मामले में, यानी कि सूरजमुखी सरसों मतलब सब कुछ तिलहन मिला दिया जाए तो कुल तिलहन के मामले में कौन है? मध्य प्रदेश प्रथम स्थान है, राजस्थान दूसरा है, जबकि गुजरात तीसरा है। गन्ना के उत्पादन में उत्तर प्रदेश पहला स्थान रखता है, बहुत पूछा जाता है, ध्यान रखिएगा। गन्ना के उत्पादन में उत्तर प्रदेश पहला स्थान रखता है, महाराष्ट्र दूसरा है और कर्नाटक तीसरा है। और साथ ही ये रैंकिंग भी आपको याद रखनी है, ध्यान रखिएगा। कभी कभी क्या होता है, इसको जो अवरोही क्रम में या आरोही क्रम में सजाने को बोल दिया जाता है, तो उत्तर प्रदेश दूसरा, महाराष्ट्र और तीसरा कर्नाटक, ये तीनों क्रम आपको याद रखना है, ठीक है। कपास बहुत इंपॉर्टेंट है, गुजरात में सर्वाधिक प्रोडक्शन होता है, दूसरा है महाराष्ट्र, तीसरा है तेलंगाना। और जूट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, पश्चिम बंगाल सबसे ज्यादा, फिर बिहार और इसके बाद असम में, ठीक है। तो ये थे उत्पादन के लिहाज से प्रमुख फसलों के आंकड़े, ठीक है। अब देखेंगे कि क्षेत्रफल के लिहाज से, यानी कि कौन सी फसल कितने क्षेत्रफल पर बोई गई है, कौन सा राज्य प्रथम है, कौन सा दूसरा है, कौन सा तीसरा है, ठीक है। तो वही लगभग फसलें हैं, एक दो बदली हुई हैं यहाँ पर, ठीक है, जिनके आंकड़े उपलब्ध नहीं थे, ठीक है, वो फसलें यहाँ पर नहीं है, तो आप परेशान मत होना, शायद एक या दो फसलें आपको इसमें से नहीं यहाँ पर मिलेंगी, तो उनके आंकड़े उपलब्ध नहीं थे इसलिए उनको यहाँ पर शामिल नहीं किया गया है।
चावल में बात कर लेते हैं, उत्पादन में पश्चिम बंगाल पहला था, तो क्षेत्रफल में यानी कि बोए गए क्षेत्रफल में यूपी प्रथम स्थान रखता है, ठीक है। तो अगर बोए गए क्षेत्रफल के हिसाब से पूछा जाए तो यूपी, और अगर उत्पादन के हिसाब से पूछा जाए तो फिर पश्चिम बंगाल आएगा। दूसरा स्थान यहाँ पर पश्चिम बंगाल का है, तीसरा है छत्तीसगढ़ का। गेहूं की अगर बात की जाए तो यूपी प्रथम स्थान रखता है, ठीक है, एमपी दूसरा स्थान रखता है और मध्य प्रदेश सॉरी पंजाब तीसरा स्थान, ठीक है, मध्य प्रदेश दूसरा है, पंजाब तीसरा स्थान रखता है। मक्का सबसे ज्यादा एमपी में बोई जाती है, दूसरे स्थान पर कर्नाटक है, तीसरा है महाराष्ट्र। बाजरा सर्वाधिक कहाँ पर? राजस्थान बोया जाता है, इसके बाद यूपी दूसरे स्थान पर रखता है यूपी बाजरा में, और तीसरा है महाराष्ट्र। मोटे अनाज के मामले में राजस्थान पहला है, महाराष्ट्र दूसरा है और कर्नाटक तीसरा है। अरहर के मामले में महाराष्ट्र पहला है, कर्नाटक दूसरा है और मध्य प्रदेश तीसरा है। चना एमपी में सर्वाधिक बोया जाता है, महाराष्ट्र दूसरा स्थान रखता है और राजस्थान तीसरा स्थान रखता है। कुल दालों के मामले में मध्य प्रदेश का पहला स्थान है, राजस्थान का दूसरा स्थान है, महाराष्ट्र का तीसरा स्थान यहाँ पर है। कुल खाद्यान्न के मामले में देखा जाए तो यूपी में, ठीक है, सेम रैंकिंग है, यहाँ पर भी यूपी है और यहाँ पर भी यूपी है। याद रखिएगा कुल खाद्यान्न में दोनों जगह उत्पादकता के लिहाज से भी और क्षेत्रफल के लिहाज से भी दोनों जगह यूपी ही है और एमपी दूसरा है, तीसरा है राजस्थान। सोयाबीन के मामले में मध्य प्रदेश है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये उत्पादकता में भी था और क्षेत्रफल में भी है मध्य प्रदेश। दूसरा है महाराष्ट्र, तीसरा है राजस्थान। सरसों सबसे ज्यादा बोई जाती है राजस्थान में, इसके बाद मध्य प्रदेश और तीसरे नंबर पर का है ये है उत्तर प्रदेश, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है उत्तर प्रदेश, ठीक है। सूरजमुखी पहला स्थान कौन सा? कर्नाटक है, यहाँ पर भी कर्नाटक ही था, ठीक है, और महाराष्ट्र है दूसरा, तीसरा है बिहार। गन्ना सबसे ज्यादा यूपी में बोया जाता है, दूसरे स्थान पर महाराष्ट्र है, तीसरा कर्नाटक है। यानी कि बोने के मामले में और उत्पादन के मामले में गन्ने की रैंकिंग सेम है, यूपी, महाराष्ट्र और कर्नाटक। याद रखिए यूपी, महाराष्ट्र और कर्नाटक। कपास देख लीजिए, कपास सबसे ज्यादा कहाँ पर? महाराष्ट्र में बोया जाता है, दूसरे नंबर पर है गुजरात, तीसरे पर तेलंगाना, ठीक है। यहाँ पर रैंकिंग बदल गई है, यहाँ गुजरात पहला था उत्पादन के मामले में, जबकि वहां महाराष्ट्र पहला हो गया बोने के मामले में, ठीक है, और ये दूसरा हो गया यहाँ पर, तो यहाँ पर ये पहला हो गया, ठीक है, और तीसरा है तेलंगाना। जूट सबसे ज्यादा पश्चिम बंगाल, बिहार और असम दोनों की रैंकिंग सेम है, चाहे उत्पादन के मामले में हो चाहे बोए गए क्षेत्रफल के लिहाज से देखा जाए, ठीक है, तो जूट सबसे ज्यादा पश्चिम बंगाल में ही उत्पादित और बोया जाता है, ठीक है। तो ये थे प्रमुख फसलों के महत्वपूर्ण आंकड़े। यहाँ से प्रश्न आपको 2-3 अवश्य मिलेंगे, इसलिए इसको आप इसी तरह से सजा करके बना लीजिएगा ताकि आपकी आगामी परीक्षाओं में ये बहुत ही उपयोगी हो। इसके अलावा फल, सब्जी, फूल, रेशम, ठीक है, इससे संबंधित जो भी आंकड़े हैं वो भी आपको जल्दी मिलेंगे। और साथ ही जो विश्व में कृषिगत उत्पादन के आंकड़े हैं वो भी आपको जल्दी ही अगले वाले वीडियो में उपलब्ध हो जाएंगे। ठीक है, अगर आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल को अवश्य ज्वाइन कर लें, ताकि आपको हम जो भी नोट्स प्रोवाइड करते हैं वो आपको वहां से मिल सके। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से आप जाकर के टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, फेसबुक पर आप ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा जो फेसबुक पर पेज है DP EDU care, उसको भी आप लाइक और फॉलो कर सकते हैं। ठीक है, चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।